Welcome to all my dear student, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। आइए स्टूडेंट, आज हम देखने वाले हैं Class 8 का Horizon My Book of Social Science है। बुक का नाम, सेक्शन है History, Chapter 8, जिसका नाम है Colonial Education and its Impact. चलिए टिक द करेक्ट ऑप्शन। इससे पहले हम आज का वीडियो स्टार्ट करें, आप हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और हाँ बेल आइकन दबाना तो बिल्कुल ना भूल जाइएगा ताकि टाइमली नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं आज का video. First question, who was the founder of Brahmo Samaj? Brahmo Samaj की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन राय, केशव चंद्र सेन, बंकिम चंद्र चटर्जी। राइट आंसर है Raja Ram Mohan Roy. The Aligarh Muslim University was founded by, किसने बाई फाउंड की थी इसको? गोपाल कृष्ण गोखले, राजा राम मोहन राय, सर सैयद अहमद खान। तो राइट आंसर है sir Syed Ahmad Khan. Who was the most important socio religious reformer of the Muslim in the nineteen century? ठीक है, तो आपको बताना है कि most important socio religious reformer कौन था मुस्लिम समाज के लिए नाइनटीन सेंचुरी में। सर सैयद अहमद खान थे, मोहम्मद इकबाल थे, मकसूद अली थे। राइट आंसर है sir Syed Ahmad Khan. Fill in the blanks की बात करते हैं। First, reforms were first started in, reforms start हुए थे पहले कहाँ? बंगाल में। Brahmo Samaj was founded by, अभी आ भी चुका है question, Raja Ram Mohan Roy. Vidyasagar was a good writer and considered the fill in the blanks of modern language. Right name है father of modern language. Swami Dayanand Saraswati founded in, है ना, क्या फाउंड किया था उन्होंने और किस ईयर में किया था? राइट आंसर है आर्य समाज की स्थापना की थी 1875 में। Fill in the blanks, who won the Nobel Prize of for literature in 1913? किसको मिला था नोबेल लिटरेचर प्राइज भाई, किसको मिला था? नाम है Rabindranath Tagore. Match the following. First, Swami Dayanand के बारे में बात करें तो ये आर्य समाज, यहाँ पे बात करते हैं फोर्ट विलियम कॉलेज तो 1801, सर सैयद अहमद खान अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, राजा मोहन राय, राजा राम मोहन राय ब्रह्म समाज और Annie Besant Theosophical Society. Fill in the blanks ऐसे भी कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके आप सेव कर सकते हैं इसको। चलिए स्टेट ट्रू और फॉल्स क्या है भाई? The practice of sati was abolished in 1829। Practice of sati जो थी, है ना, सती प्रथा जो थी वो 1829 में क्या हो गई थी? अबोलिश, खत्म हो गई थी, largely due to the efforts of Raja Ram Mohan Roy, Raja Ram Mohan Roy के एफर्ट्स के द्वारा। Yes true. The Hindu Balika Vidyalaya was open by Ishwar Chandra Vidyasagar. Hindu Balika Vidyalaya खोला गया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा, क्या सही है? Yes it's true. The reform movement first started in Bengal and then spread to other parts of India. Reform जो मूवमेंट थे पहले बंगाल में हुए, फिर पूरे देश में धीरे धीरे करके फैल गए। Yes it's true.
Ramabai Ranade was reformer who work for the establishment of modern education in India. यानी आपसे कहा जा रहा है रमाबाई रानाडे जो थी, ठीक है, वो रिफॉर्मर थी, ठीक है, जिन्होंने काम किया establishment of modern education in India के लिए। क्या ट्रू है? Yes, it's true. Short answer type question देखते हैं। Name four evils that existed in the Indian society. चार इविल्स के नाम लिखने हैं जो एग्जिस्ट करती है हमारी इंडियन सोसाइटी में करती थी। सती प्रथा थी, चाइल्ड मैरिज थी, अनटचेबिलिटी एंड पॉलीगेमी थी। Name two Parsi reformer that and what was their aim. दो पारसी रिफॉर्मर्स के नाम बताने, उनका एम क्या था। तो पहले हैं नौरोजी फरदोनजी और दूसरे हैं Dada Bhai Naoroji. They both work for the liberation of the women. इन्होंने अपलिफ्टमेंट के लिए काम किया वुमेन्स के लिए and spread of education, education का प्रचार प्रसार किया स्पेशली फॉर गर्ल्स और खासकर लड़कियों के लिए। They also raise voice against religious orthodoxy, यानी रिलीजियस जो ऑर्थोडॉक्सी थी उसके खिलाफ भी इन्होंने आवाज उठाई। What step were taken to encourage the progress of science? Science की प्रोग्रेस के लिए क्या किस तरीके से एनकरेजमेंट किया गया, प्रोग्रेस के लिए किस तरह से स्टेप उठाए गए, चलिए जानते हैं। Many types of research practices start है, बहुत सारे टाइप की रिसर्च प्रैक्टिस स्टार्ट हो चुकी थी। Various science institution were setup, बहुत सारे साइंस इंस्टीट्यूशन स्थापना की गई, सेटअप किए गए। Funds allocated for research, research के लिए फंड एलोकेट किया गया जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है। Western education provide innovation and technology for the development such as steam engine, railway engine and lines, printing press etcetera. Western education से प्रोवाइड किया गया क्या इनोवेशन को, टेक्नोलॉजी को, यानी इनसे हमें ये चीज़ें सीखने को मिली। Development such as steam engine, railway engine and lines, printing press etcetera के बारे में। Who wrote India's national anthem, किसने लिखा था भारत का नेशनल एंथम, है ना? राइट आंसर है Rabindranath Tagore. Who fought for the right of women in India, women के अधिकारों के लिए कौन लड़े? नाम है Annie Besant. Long answer type question की बात करते हैं। What were Raja Ram Mohan Roy's contribution to education? Raja Ram Mohan Roy का कंट्रीब्यूशन क्या था एजुकेशन के प्रति, चलिए जानते हैं। He was a great scholar of Sanskrit, Bengali, Persian, Arabic and English. इतनी सारी लैंग्वेज के एक ग्रेट स्कॉलर ये हुआ करते थे। Besides he also knew French, German, और इसके अलावा भी इनके तो स्कॉलर थे और उनको French, German, Latin, Greek and Hebrew, Hebrew ये लैंग्वेज आया करती। अब आप सोच सकते हैं एक पर्सन इतना रिचफुल, इतना माइंडेड पर्सन, इतनी सारी लैंग्वेजेस उसको आया करती थी। He advocated the English system of education, ठीक है, उन्होंने इंग्लिश सिस्टम ऑफ एजुकेशन की वकालत की कि हाँ भाई इसको हमको अडॉप्ट करना चाहिए। Adoption of western strategy in educational institution, education institution में इनकी अडॉप्टेशन की वकालत की कि हाँ भाई हमको ये चीज़ें पढ़नी चाहिए। He laid the foundation of an English school, a Vedanta college and the Hindu college, ठीक है, तो उन्होंने इंग्लिश कॉलेज की फाउंडेशन भी की, जैसे वेदांता कॉलेज हो गया और हिंदू कॉलेज हो गया।
List the different steps taken by the British government for the spread of education. British government ने एजुकेशन को स्प्रेड करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स उठाए, चलिए। According to the Charter Act 1813 of India, अठारह सौ तेईस तेरह को जो चार्टर एक्ट था, the company was required to keep aside a sum of R S 1 lakh for the promotion of learning and education. तो 1 लाख रुपए उन्होंने प्रमोट किया था प्रमोशन के लिए, लर्निंग और एजुकेशन के लिए गवर्नमेंट ने, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने। Lord Macaulay, who great admired the Western learning, passed his minute in 1835 supporting the promotion of, यानी कि लॉर्ड मैकाले ने वकालत की, है ना, हिज मिनट, उन्होंने मतलब आप मिनट को कह सकते हैं कि ये सेकंड मिनट वाला नहीं है कि एक मिनट पास की थी, है ना, तो मिनट का मतलब है एक प्रस्ताव, इस तरह से आप समझ सकते हैं। 1835 में लेके आया और सपोर्ट किया यूरोपियन लिटरेचर का, science among the natives of India, India के नेटिव्स में। Vernacular that is mother tongue और various regional languages was use as medium of instruction, यानी मदर लैंग्वेज को प्रमोट किया कि भाई ये वर्नाकुलर यानी कि इस तरह से ये क्या करेंगे, लैंग, मदर लैंग्वेज जो है, मदर टंग जो है, उसमें ये सारी इंस्ट्रक्शन दी जाएंगी in lower and middle school, lower middle school में। English became the medium of instruction in higher education, English केवल मीडियम था हायर एजुकेशन में। There were some changes in the sphere of literature at the this time, what were they? इस टाइम पे इंग्लिश लैंग्वेज के स्फीयर में यानी इनके स्कोप में बहुत सारी चीज़ें चेंज हुई, क्या थे वो चीज़ें, चलिए जानते हैं। 1801 Fort William College was setup, Fort William College setup किया गया है ना, up to train the British civilians in Indian philosophy, literature, history, law and culture, ताकि जो ब्रिटिश सिविलियंस हैं उनको क्या किया जाए, ट्रेन किया जा सके Indian philosophy, literature, history, law and culture में। नेक्स्ट है encouragement was given to the compile primary books, है ना, एनकरेजमेंट किया गया कंपाइल करें कि प्राइमरी बुक्स को, ग्रामर्स को, डिक्शनरीज को, इंडियन लैंग्वेजेस को। William Jones was another bright Sanskrit scholar. William Jones है ना, नाम सुनने में अंग्रेज लग रहा है, लेकिन ये ब्राइट संस्कृत स्कॉलर थे। हु ट्रांसलेटेड अभिज्ञान शाकुंतलम, जिन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम को क्या किया था बेटा, ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में। The great work of Kalidas, जो कि अभिज्ञान शाकुंतलम किसकी है, कालिदास जी की है, इनटू इंग्लिश, इंग्लिश में कन्वर्ट किया है ना, ट्रांसलेट किया। Prepared a digest of Indian laws, है ना, यानी कि इंडियन लॉज को भी उन्होंने क्या किया, एक डाइजेस्ट है ना, मतलब आपसे कहते हैं कंफर्टेबल लैंग्वेज में इन्होंने चेंज किया उसको। He also help in setting up the Asiatic Society at Calcutta, इन्होंने हेल्प की सेटिंग अप में एशियाटिक सोसाइटी को स्थापना कराने में कलकत्ता में, नाउ कोलकाता, है ना, 1784 में इन्होंने किया था। The scholars of this society tried to prove that Sanskrit was in no way inferior to Latin. ये स्कॉलर जो थे सोसाइटी के, वो बता रहे थे कि संस्कृत लैंग्वेज जो होती है किसी भी तरह से कम नहीं है लैटिन और ग्रीक लैंग्वेज से। That Indian civilization was at par with any other civilization of the world. यानी इंडियन सिविलाइजेशन किसी भी सिविलाइजेशन से बहुत बहुत बेटर होती है किसी भी मामले में पूरे विश्व में। How did printing press revolutionise the education system? Printing press का रिवोल् मतलब जब से ये एस्टेब्लिशमेंट हुआ, या आप कह सकते हैं ये पिक्चर में आई, तब से किस तरह से रिवोल्यूशन आ गया, क्रांति सी हो गई हमारे education system में। Name the prominent contributors and the field of education they contributed in it. अब वो कह रहे हैं कि आपको ऐसे प्रोमिनेंट कंट्रीब्यूटर का जिन्होंने बहुत ज़्यादा योगदान दिया उनके नाम बताने हैं और फील्ड किस फील्ड में किया एजुकेशन के वो भी आपको बताना है। चलिए, the printing press revolutionise the education system, ये सही बात है। The emphasis shifted from personal oral communication to impersonal communication of ideas, thought, books, journals and other media. यानी कि पहले जो मौखिक रूप से चीज़ें चली आ रही थी, मैनुअली चीज़ें चली आ रही थी हमारे education system में, अब ये चीज़ें शिफ्ट हो चुकी थी, है ना। यानी एम्फेसिस शिफ्टेड फ्रॉम कहाँ से, पर्सनल ओरल कम्युनिकेशन से इम्पर्सनल की तरफ चला गया, ऑफ आइडियाज, थॉट, बुक्स वगैरह आने लगी, जर्नल्स आने लगे, इस तरह के मीडियम आने लगे। It brought the sacred scripture within the reach of many lower caste. यानी कि अब बुक्स आने लगी तो लोग उनको पढ़ सकते थे, देख सकते थे चीज़ों को, were earlier not available for them, जो कि पहले उनको अवेलेबल नहीं थी। The discoveries of Ramanujan in the field of pure mathematics and of Sir Jagdish Chandra Bose made substantial contribution to the field of knowledge. यानी चंद्र, है ना, हमारे जो जगदीश चंद्र बोस थे और रामानुजम थे, इनके जो मैथमेटिक्स में है ना, फिजिक्स के फील्ड में जो कंट्रीब्यूशन थे, ये लोगों की नॉलेज में आना शुरू हो गए और इन्होंने एक तरह से कहते हैं ना क्रांति की आग जला चुके थे। और एजुकेशन की बात करें, एजुकेशन क्रांति, सी वी रमन जो थे and doctor Meghnad Saha made outstanding contribution to the growth of physics. इन्होंने फिजिक्स के फील्ड में क्या किया, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन किया। The contribution of P C Ray and J C Bose to chemical science is memorable. इनका जो है ना, आप कह सकते हैं अचीवमेंट था या कंट्रीब्यूशन था केमिकल साइंस के फील्ड में मेमोरेबल है, यानी याद करने लायक है बिल्कुल। What did Ishwar Chandra Vidyasagar do to enhance the education in Indian society? Ishwar Chandra Vidyasagar ने क्या किया एनहांस करने के लिए, इंप्रूव करने के लिए एजुकेशन को भारतीय समाज में? Ishwar Chandra Vidyasagar was another great scholar reformer, ये भी अच्छे रिफॉर्मर थे। He became the principal of the Sanskrit College at Calcutta, now Kolkata. तो कलकत्ता की प्रिंसिपल बन गई है संस्कृत कॉलेज के। He devotion, his devotion towards learning earn the title of Vidyasagar. यानी कि भाई देखो, इनका नाम तो क्या था, ईश्वर चंद्र था, लेकिन इनका जो डिवोशन था, इसके है ना लर्निंग के प्रति जो प्रेम था, उसकी वजह से इनको टाइटल दिया गया विद्यासागर। ओशन ऑफ लर्निंग, यानी विद्यासागर का मतलब है लर्निंग का समुद्र, सीखने का समुद्र, लर्न करने का समुद्र। He was admired for his courage, वो अपनी करेज के लिए जाने जाते थे, सिंपल लाइफ स्टाइल के लिए एंड स्पिरिट ऑफ सेक्रीफाइस के लिए।
Vidyasagar was a good writer and is considered the father of modern Bengali language. Vidyasagar good writer थे और इनको father of modern Bengali language भी कहा जाता है। He work hard for the upliftment of women, women के अपलिफ्टमेंट के लिए इन्होंने बहुत अच्छा काम किया। And strongly felt that girls should be educated, और ये बताया कि भाई गर्ल्स को भी एजुकेट किया जाना चाहिए। For this reason with the help of British he open the Hindu Balika Vidyalaya, और इसी तरह अंग्रेजों की ब्रिटिश की मदद से इन्होंने हिंदू बालिका विद्यालय खोला। इस तरह आज आपने वीडियो देखा, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा माय डियर स्टूडेंट कैसा लगा आपको वीडियो, क्या यह आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्पफुल होता है, आपके होमवर्क पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्पफुल होता है, ठीक है, किस स्कूल से आप बिलोंग करते हैं, कौन है आपके बेस्ट टीचर, ये सब बातें हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा ताकि हम भी आपसे मोटिवेट होते रहें, आप भी हमसे मोटिवेट होते रहें। तो चलिए इसी तरह हम मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तो चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लेते हैं बाय बाय।